दोस्तों, पुराणों के अनुसार कश्यप ने अपनी पत्नी अदिति के गर्भ से बारह आदित्यों को जन्म दिया, जो कि कुछ इस प्रकार थे: विश्ववान, अयर्मा, पूषा, त्वष्टा, सविता, भग, धाता, विधाता, वरुण, मित्र, इंद्र और त्रिविक्रम, जिन्हें भगवान वामन भी कहा जाता है। दोस्तों, महर्षि कश्यप के पुत्र विश्ववान से वैवस्वत मनु का जन्म हुआ। रामायण के बाल कांड में गुरु वशिष्ठ जी द्वारा भगवान राम के कुल का वर्णन किया गया है, जो कि कुछ इस प्रकार है। ब्रह्मा जी से मरीचि का जन्म हुआ। मरीचि के पुत्र कश्यप हुए। कश्यप के विश्ववान और विश्ववान के वैवस्वत मनु पुत्र हुए। वैवस्वत मनु के समय जल प्रलय हुआ था। वैवस्वत मनु के दस पुत्रों में से एक का नाम Ikshvaku था। Ikshvaku ने अयोध्या को अपनी राजधानी बनाया और इस प्रकार इक्ष्वाकु कुल की स्थापना हुई। दोस्तों, वैवस्वत मनु के कुल दस पुत्र थे: इल, Ikshvaku, कुशनाम, अरिष्ट, धृष्ट, नरिष्यंत, कुरुष, महाबली, शर्याति और पृषद। राजा Ikshvaku के कुल में जैन और हिंदू धर्म के महान तीर्थकर भगवान, राजा, साधु, महात्मा और सृजनकारों का जन्म हुआ है। वैवस्वत मनु से ही सूर्य वंश की स्थापना हुई। मनु के दसों पुत्रों का वंश अलग अलग चला और सभी की रोचक जीवन गाथाएं हैं। मनु ने अपने ज्येष्ठ पुत्र इल को राज्य पर अभिषिक्त किया और वे स्वयं तप करने के लिए वन में चले गए। Ikshvaku ने अपना अलग राज्य बसाया। दोस्तों, Ikshvaku के पुत्र और उनके वंश के बारे में आपको और जानकारी दें तो मनु के दूसरे पुत्र Ikshvaku के तीन पुत्र हुए, जिनके नाम है कुची, निमि और दंडक। Ikshvaku के प्रथम पुत्र कुची के पुत्र का नाम विकुची था। विकुची के पुत्र वान और वान के पुत्र अर्णय हुए। अर्णय से पृथु और पृथु से त्रिशंकु का जन्म हुआ। त्रिशंकु के पुत्र धुंधुमार हुए। धुंधुमार के पुत्र का नाम युवनाश्व था। युवनाश्व के पुत्र मंधाता हुए और मंधाता से सुसंधि का जन्म हुआ। सुसंधि के दो पुत्र हुए, ध्रुव संधि और प्रसेनजीत। ध्रुव संधि के पुत्र भरत हुए। दोस्तों, कुची के कुल में भरत से आगे चलकर सगर, भगीरथ, रघु, अम्बरीश, ययाति, नभाग, दशरथ और भगवान श्री रामचंद्र हुए। इन सभी ने अयोध्या पर राज्य किया। पहले अयोध्या भारतवर्ष की राजधानी हुआ करती थी, बाद में हस्तिनापुर हो गई। दोस्तों, Ikshvaku के दूसरे पुत्र निमि मिथिला के राजा थे। दोस्तों, इसी Ikshvaku वंश में बहुत आगे चलकर राजा जनक हुए। राजा निमि के गुरु थे ऋषि वशिष्ठ। निमि जैन धर्म के इक्कीसवें तीर्थकर बने। इस तरह से यह वंश परंपरा चलते चलते हरिश्चंद्र, रोहित, वृष, बाहु और सगर तक पहुंची। राजा सगर के दो स्त्रियां थी, प्रभा और भानुमति। प्रभा ने अवाग्नि से साठ हजार पुत्र और भानुमति केवल एक पुत्र की प्राप्ति की, जिसका नाम असमंजस था। दोस्तों, यह कथा पुराणों में बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध है कि सगर के साठ हजार पुत्र कपिल मुनि के श्राप से पाताल लोक में भस्म हो गए थे और फिर असमंजस की परंपरा में महर्षि भागीरथ ने देवी गंगा को मनाकर अपने पूर्वजों का उद्धार किया था। दोस्तों, इस तरह सूर्यवंशी इक्ष्वाकु वंश के अंतर्गत अनेक यशस्वी राजा उत्पन्न हुए। तो दोस्तों, यह थी धर्म पुराणों में वर्णित महान इक्ष्वाकु कुल के बारे में जानकारी। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों, ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल Gyan Manthan को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।